आज की इस वीडियो के अंदर एक और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करेंगे, सपोज सर्कमस्टांसेस। ये IPC का कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है मेंस में, खास करके दिल्ली और हरियाणा जैसी स्टेट्स में जहां पे प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस पूछने का कल्चर है। इस वीडियो को प्रोसीड करने से पहले मैं आपको एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। अगर आप चाहो तो आप इंस्टीट्यूट की ऐप हमारी डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप Android यूजर हो तो आप अपने प्ले स्टोर में जाकर के सर्च करो Chinar Law Institute, आपको ऐप मिल जाएगी। और अगर आप आईफोन यूजर हो, iOS यूजर हो, तो आप अपने ऐप स्टोर में जाकर के my institute app को सर्च करना, एंड जब वो आप डाउनलोड करोगे तो वहां पे एक ORG code आपसे मांगेगा। ORG code हमारे इंस्टीट्यूट का है UKTAV, तो आप इसको एंटर करना, ऐप के अंदर लॉगिन हो जाएगा। सो, इस ऐप को लॉगिन करने का फायदा क्या है? फायदा ये कि आपको बहुत सारे फ्री लाइव सेशंस बीच-बीच में मिलते रहेंगे, आपको हर हफ्ते एक ऑब्जेक्टिव टेस्ट मिलेगा, बहुत सारे प्री रिकॉर्डेड lectures हैं जो कि ऐप के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट हर स्टूडेंट के लिए अवेलेबल है, हर ऐप यूजर के लिए अवेलेबल है। साथ साथ इंस्टीट्यूट के जितने भी जुडिशरी के कोर्सेज हैं, हरियाणा एडीए के कोर्सेज हैं, वो सब भी आपको ऐप के अंदर मिल जाएंगे। अगर आप चाहो तो उनके अंदर एनरोलमेंट भी करा सकते हो। Actus non facit reum nisi mens rea, मतलब act alone can not be made guilty unless done with a guilty mind. ये सब चीजें मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं कि इस मैक्सिम का मतलब क्या है, actus reus क्या होता है, mens rea क्या होता है, दोनों का साथ में होना जरूरी है तभी सजा मिलती है। इसके लिए आप आई बटन दबा करके इस वीडियो को देख सकते हो। फिलहाल इस सपोज सर्कमस्टांसेस को समझते हैं। इसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूं। सपोज करो this person X, X Y को ग्रीवस हर्ट करना चाहता है, बहुत ज्यादा पिटाई करना चाहता है उसकी। एक्स ने वाई को मारना शुरू कर दिया एंड वाई अनकॉन्शियस हो गया। एक्स को लगा कि वाई की डेथ हो गई है। सी, उसका mens rea ओरिजिनली क्या है? Only to cause grievous hurt, not to cause death. But X को लगा वाई की डेथ हो गई है। क्यों लगा? क्योंकि वाई अनकॉन्शियस हो गया। एक्स ने सोचा यार अब तो मैं फंस जाऊंगा, तो उसने क्या करा, वाई को उठाया, एक रेलवे ट्रैक पे ले गया। सपोज रेलवे ट्रैक है, इसमें ले जाकर के वाई को बिठा दिया, बिठा क्या लिटा दिया। एक ट्रेन आई, वाई को स्मैश कर दिया एंड वाई डाइड। बाद में पता चला कि ए ने इस तरीके से वाई को पहले पिटाई करी थी और उसको ट्रे-, रेलवे ट्रैक पे ले जा करके उसने उसकी डेथ कॉज करी है। क्वेश्चन is कि इस केस में जब एक केस फाइल होगा स्टेट वर्सेस एक्स, इस केस में एक्स की लायबिलिटी क्या है? क्या हम एक्स को सिर्फ ग्रीवस हर्ट के लिए लायबल करेंगे या उसको हम डेथ के लिए भी, वाई की डेथ के लिए हम उसको लायबल कर सकते हैं, क्योंकि actus reus तो डेथ निकली है। पर अब आपको यहां पे यह समझना है कि ओरिजिनली उसका mens rea था सिर्फ और सिर्फ ग्रीवस हर्ट का।
उसने जो डेथ कॉज करी है, उसने जो डेथ कॉज करी है वो अंडर द सपोज्ड सर्कमस्टांसेस, ये कॉन्सेप्ट है, अंडर द सपोज्ड सर्कमस्टांसेस उसने डेथ कॉज करी है। क्या सपोज किया उसने? उसको लगा कि डेथ हो चुकी है, उसको लगा डेथ हो चुकी है, अगर मैंने अब, अ, इसको इस तरीके से, अ, रेलवे ट्रैक पे नहीं लिटाया तो मैं खुद फंस जाऊंगा। दैट मींस डेथ कॉज करने का उसका mens rea था नहीं। ऑल्दो mens rea, अगर हम इसको mens rea ट्रीट करते हैं, mens rea was to cause grievous hurt, but actual में हुई डेथ है। और actus reus पहले ग्रीवस हर्ट हुआ जिससे वो अनकॉन्शियस हुआ और फिर वो डेथ हुई है। हम लायबल किसके लिए करें, ग्रीवस हर्ट के लिए या उसको मर्डर के लिए? क्योंकि mens rea was only until grievous hurt, तो इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ ग्रीवस हर्ट के लिए ही उसको लायबल कर सकते हैं। इसके ऊपर एक लैंडमार्क जजमेंट है, पलानी गोदान वर्सेस एम्परर, 1919 की ये जजमेंट है, इसको आप रेफर कर सकते हो। एंड इसके ऊपर बहुत बारी पेपर में क्वेश्चन आता है, मेंस के अंदर इसका, अ, क्वेश्चन आने की हमेशा चांसेस रहते हैं, इसको ध्यान रखना। अगर अंडर सपोज सर्कमस्टांसेस कोई कुछ एक्ट कर रहा है तो एक्चुअल में that is not his act, उसको लग रहा है ऐसा हो गया है, पर इन रियल, उसको लग रहा है कि इसकी डेथ हो चुकी है, पर in reality he is alive. तो इसलिए उसको डेथ कॉज करने का तो mens rea कभी था ही नहीं, तो जितना mens rea था हम उतनी ही उसको सजा दे सकते हैं। आई होप आपको सपोज सर्कमस्टांसेस समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you.